बंदे मात्रम राजियु भाई अमर हैं भाईयों मैं एक बात आप लोगों से सेर करना चाहता हूँ मुझे गोविंद भाई द्वारा एक पुस्तक प्राप्त हुआ जिसका नाम चमत कारी तेल उमेश पांडे जी का तो उसमें मुझे एक तेल बनाने की बिधी मिली उस तेल का नाम बिसगर्व तेल है समस्त वात्रोगों को नास करने वाला सरबोत्तम तेल है बिसगर्व तेल इसका नाम है इसको सिद्ध करने के लिए बिधी जिस तरीके से मैं बनाया तो सबसे पहले पुसकर मूल, सोट, बच, भारंगी, सतावर, मजीट, हल्दी, लहसुन, बायबिडिंग, देवदारू, अस्वगंधा, अजमोद, मिरच, पीपला मूल, खरेटी, गंधप्रसारडी, सहजन, गिलोई, जाउगेर, हरण, दसमोल, संभालू, मेथी, पाठ काउच, पाठ काउच बीज, इंद्रायन की जड़, तथा सौफ, इन सभी को 20-20 ग्राम मात्रा में लिया, इनका जितना वजन बना उससे चार गुना जल लेकर उसमें आउट आया, जब तीन हिस्सा पानी जल जाये, जल गया और चौथाई हिस्सा पानी रह गया, तब इसे उतार लिया, इसमें 250 ग्राम मोख फली का तेल, 250 ग्राम अरंडी का तेल, तथा 250 ग्राम सरसो का तेल मिलाया, इसी के साथ इसमें धतूरा, आरंडी, भांगरा तथा आकड़े का 250-50 ग्राम रस मिलाया, इसके उपरांथ गाय के गोवर को थोड़े से जल में घोल कर कपड़े की सहायता से गार कर निकाल लिया, गाय के गोवर जब निकाल लिया, गोवर का 250 ग्राम रस मिलाया, इस संपूर्ण पदार्थ को गर्म किया, जब संपूर्ण जल तथ उड़ गया, तब यहा तेल सिध्ध हो गया, तथ पस्चात इसे च्छान कर इसमें हमने 15 ग्राम संखिया मिला कर रख दिया, यह तेल तयार है, और इस तेल को बनाने में थोड़ा सा कठनाई तो है, क्योंकि मैं जो दस मूल इसमें लिखा गया है, तो मैं पसाड़ी कहां से नहीं लिया था, पांच बड़े पेड़, पांच छोटे पेड़ से मैंने निकाला था, जैसे आम, महुआ, नीम, बेल, ऐसे करके गोखरू, छोटे पेड़ों में गोखरू, और पुनरनवा, ऐसे ऐसे करके, मैं दस मूल अपना बना लिया था, मैं इसी को प्रियोग में लिया था, इस तेल की मालिस करने से मैंने कई लोगों को थोड़ा-थोड़ा दिया, इससे चमत कारिक लाव हुआ, फिर मैं एक दिन अपने बैग में एक सीसी रखा था, तो मुझे कहीं ट्राई करना था उसको, तो मैं एक बैग जी थे हमारे बगल में, तो उनको मैंने तेल दिया, फिर मैंने कहा, आप बैग जी इसको ट्राई करिएगा किसी गठिया वाले मरीज पे, फिर मैं साम को आता हूँ, तब आप से मिलता हूँ, मैं जब साम को आया, और बैग जी से मिला, बैग जी क्या हाल तो उन्होंने बताया कि एकदम चमतकारिक तेल है भाई साथ, आप मुझे इसका नुस्खा बता दीजे क्योंकि मैं बैद का काम करता हूं, मुझे एक काम आएगा, तो हमने कहा आप अध्यन करिए, तो उन्होंने कहा कि कैसे अध्यन करें, कहां से आप आए, तो हमने गोविं भाई जी का नंबर दे दिया, उन्होंने कहा भाई तेल तो बहुत जवरदस्त है, अब मैं क्या बताओं, थोड़ा सा इस तेल को लगाने से, आदमी हाथ अपना धुले साबुन या मट्टी से किसी तरीके से, क्योंकि इसमें थोड़ा सा संखिया का प्रयोग किया गया है, इससे थोड़ा सा सुरचित हो जाएगा, हाथ धुल लेगा तो ठीक रहेगा, बाकी मैं क्या बताओं, गोविंद भाई से जब से मैं जुरा हूँ, तब से लोगों का मदद कर देता हूँ, लोग मेरे पास आते हैं, तो गोविंद भाई से मैं पूंच के, जो मेरे से बन प पाता है, मैं जानता हूँ, तो बता देता हूँ, नहीं तो गोविंद भाई से पूंच लेता हूँ, और कोई न कोई दो चार भाई बहन रोज मिल जाते हैं, कि भाई इससे मैं परिसान हूँ, उससे मैं परिसान हूँ, चलो भाई, मैं मदद कर पा रहा हूँ, तो करता हू अन्यथा गोविंद भाई से बात करके मैं आपका समस्या का कोई निदान निकालता हूँ गोविंद भाई और मैं आप लोगों से एवी कहना चाहता हूँ गोविंद भाई निस्वार सेवा जो कर रहे हैं उनके जवान से जो भी निकल जाता है वो सत्त होता है क्योंकि वो निस्वार सेवा करने हैं तो प्रभु ने उनके बातों का उनके जवान का रच्छा तो करते ही हैं ये मने कल जुग में अपना रेडिंग किया कि देखिए गोविंद भाई जो भी कुछ बोल देते हैं कैसा सत्य चमत कारिक निकलता है जै प्रभु जै भोलेनात गोविंद भाई पेर अच्छा बनाए रखें राजु भाई अमर नहें बंदे मात्रम जै हिंद जै भारत